Okay, so hello everyone, welcome to the sixth lecture of design of a steel structure. And in today class I am going to start a new chapter that is connection. And in your syllabus this is unit 2. आपका यूनिट 2 में क्या है, connection के बारे में पढ़ना है, है ना? Connection को बेसिकली टू टाइप्स में डिवाइड किया गया है। एक को बोलते हैं riveted connection और दूसरे को बोलते हैं वेल्डेड connection, है ना। यदि आप वर्किंग स्ट्रेस मेथड से connection को डील करते हैं तो इसको है जो दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। एक को बोलते हैं riveted connection और दूसरे को बोलते हैं वेल्डिंग connection. लेकिन यही यदि आप लिमिट स्टेट से पढ़ते हैं तो वहाँ पर रिवेट है जो हट जाता है और पिक्चर में आपका बोल्ट आ जाता है, है ना। तो वहाँ पर भी दो ही डील करेंगे, क्या, एक को बोलेंगे बोल्टेड connection और दूसरे को बोलेंगे वेल्डेड connection, है ना। यानी वेल्डिंग है जो दोनों जगह पे है। सो, अभी तक आप लोग ने यूनिट 1 जहाँ तक अपने नोटबुक में नोट किया है, उसके बाद 2 और 3 पेज है जो आपको छोड़ देना है, ताकि कोई यदि इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो फ्यूचर में यदि नोट करने की ज़रूरत पड़े तो आप इजीली है जो उसमें नोट कर सकते हैं, है ना। So let us start with the connection, है ना। तो सबसे पहली बात कि आपको इसको डेफिनेशन पता होना चाहिए, है ना, connection किसको बोलते हैं। सो, एक connection क्या है, एक टाइप का क्या है, असेंबलिंग वर्क है, है ना, एक जोड़ने का काम है, नहीं, connection एक टाइप का क्या है, असेंबलिंग वर्क है। So I have written here assembling of various elements, assembling of various elements और कंपोनेंट्स। एलिमेंट्स बोले या कंपोनेंट्स बोले वो था सेम, है ना। अभी कंपोनेंट्स क्या क्या हो सकता है, है ना, बीम हो सकता है, कॉलम हो सकता है, बीम कॉलम का connection हो सकता है, है ना। So to form a structure, assembling of various elements और components to form a structure. Final हमारा लक्ष्य क्या है, एक स्ट्रक्चर है जो कंस्ट्रक्ट करना है with the help of, with the help of connectors, with the help of connectors. अब कनेक्टर्स में क्या क्या आ सकता है, रिवेट आ सकता है, बोल्ट आ सकता है, वेल्ड आ सकता है, है ना। कनेक्टर्स में यही तीन तो आता है, is known as connection. और जो पूरा प्रोसेस होगा उसको क्या बोल देंगे, कनेक्शंस बोल देंगे। Once again I am repeating here, assembling of various elements और components to form a structure. Main हमारा एम क्या है, मेन हमारा टारगेट क्या है, स्ट्रक्चर फॉर्म करना with the help of connectors. Connectors में क्या क्या आएगा, रिवेट आएगा, बोल्ट आएगा, वेल्ड आएगा, is known as connection. तो इसको क्या बोलेंगे, connection बोलेंगे, है ना। बहुत सिंपल भाषा में यदि समझा जाए, सपोज कीजिए आपको एक चेयर बनाना है, है ना, एक आपको चेयर बनाना है, तो क्या करेंगे, सपोज कीजिए आपको चेयर बनाना है, ठीक है, तो आप एक प्लेट लेंगे, क्या लेंगे, प्लेट लेंगे, है ना। उसके बाद क्या करेंगे, चार डिफरेंट लेग लेंगे, चार डिफरेंट लेग होगा इसमें, इसमें क्या होगा, चार लेग होगा। यह टेबल नहीं बनाना है, है ना, सपोज कीजिए टेबल बनाना है। अब क्या करेंगे, इस प्लेट का इससे कनेक्शन करेंगे, है ना, इस लेग का इस प्लेट से क्या करेंगे, कनेक्शन करेंगे, है ना, इस लेग का इस प्लेट से क्या करेंगे, कनेक्शन करेंगे, तो ये क्या बन जाएगा, टेबल बन जाएगा, है ना। तो ये लेग और प्लेट के बीच का जो कनेक्शन है ये कितने तरीके से कर सकते हैं। ऐसा भी हो सकता है कि यहाँ पे आप वेल्डिंग कर दें, ऐसा हो सकता है कि यहाँ पे riveted connection कर दें, या फिर बोल्ट के हेल्प से जो दोनों को हम कनेक्ट कर पाएँ, है ना। तो इसको मैं रफ कर देता हूँ, ये सिर्फ समझाने का एक तरीका था सिंपल वे में। स्टील स्ट्रक्चर में ऐसा नहीं है कि मुझे कोई टेबल और चेयर है जो बनाना है, है ना, हमें तो क्या करना है, सिविल इंजीनियरिंग का स्ट्रक्चर है जो क्रिएट करना है। सो इसके बाद हम लोग देखेंगे टाइप ऑफ कनेक्शन, है ना, कितने टाइप का कनेक्शन होता है। तो फर्स्ट है, मैंने पहले ही बताया कि यदि आप कनेक्टर से, आप क्या कनेक्टर यूज कर रहे हैं इस बेसिस पे डिसाइड किया गया है, है ना। यदि कनेक्टर के रूप में आप रिवेट यूज कर रहे हैं तब उसको riveted connection बोल देंगे, यदि आप बोल्ट यूज कर रहे हैं तब उसको बोल्टेड कनेक्शन बोल देंगे, और यदि वेल्डिंग कर रहे हैं तो उसको क्या बोल देंगे, वेल्डेड कनेक्शन, है ना। पूरे आराम से जो यूनिट को समझना है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, फर्स्ट स्टार्ट करेंगे riveted connection. पहला क्या डील करेंगे, riveted connection, है ना। अभी आज से दो या तीन क्लास तक है जो आपको riveted connection ही चलेगा, और उसके बाद वन और टू क्लास है जो वेल्डेड, वेल्डेड कनेक्शन चलेगा, है ना। सो स्टार्ट करते हैं riveted connection. सबसे पहली बात कि रिवेट है जो बना किसका हुआ होगा, है ना, रिवेट है जो किसका बना हुआ होगा। तो कहता है कि ये rivet is made of mild और high tensile steel. Mild steel का भी बना हो सकता है और हाई टेंसाइल स्टील का बना होता है। इसका मतलब ये हुआ कि हमें कितना लोड ट्रांसफ़र करना इस बात पे डिपेंड करेगा। सपोज कीजिए कि आपको हाई लोड है जो ट्रांसफ़र करना है, तो फिर क्या प्रीफर करेंगे, हाई टेंसाइल स्टील वाला प्रीफर करेंगे। लेकिन यदि काफ़ी कम लोड ट्रांसफ़र करना है तो माइल्ड स्टील का रिवेट प्रीफर करेंगे, है ना। दूसरी बात कि कंपोनेंट्स ऑफ रिवेट की बात करते हैं, है ना। एक्चुअल में देखिए आपका फील्ड में कुछ इस तरह से है जो रिवेट दिखेगा, है ना। आपको फील्ड में मतलब जहाँ पे कंस्ट्रक्शन वर्क हो रहा है वहाँ पे कुछ इस तरह से रिवेट है जो दिखेगा, है ना। अब इसका कंपोनेंट को हम वन बाय वन करके डिस्कस करेंगे। ये जो पार्ट दिख रहा है, ये जो पार्ट दिख रहा है इसको बोलते हैं मैन्युफैक्चरिंग हेड। क्या बोलते हैं, मैन्युफैक्चरिंग Manufacturing head, manufacturing head, manufacturing head क्यों बोल रहे हैं, है ना, मैन्युफैक्चरिंग हेड इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि ये इंडस्ट्री में बनता है। ये कहाँ पे बनता है, ये हेड जो है इंडस्ट्री से ही बन के आया, फैक्ट्री से ही बन के आया। इसका एक और नाम है सोप हेड। क्या नाम है? S H O P, shop head, है ना। सोप मीन्स क्या होता है, वर्कशॉप। सोप मीन्स दुकान, वही सही आप समझ रहे हैं, ठीक है। सोप हेड मतलब वर्कशॉप हेड, ठीक है। दूसरी बात कि ये जो पार्ट है इसको बोलते हैं shank, S H A N K, shank, है ना। रिवेट का क्या-क्या कंपोनेंट है, क्या-क्या पार्ट्स है, ये हम देख रहे हैं, है ना। क्या-क्या इसका कंपोनेंट है, क्या-क्या इसका पार्ट्स है, इसको हम लोग डील कर रहे हैं, ठीक है। तो मैन्युफैक्चरिंग हेड हो गया, उसके बाद क्या हो गया, इसी को बोलते हैं सोप हेड बोलते हैं, है ना। और ये जो स्मूथ पोर्शन, राउंडेड पोर्शन है, इसको क्या बोलते हैं, शंक बोलते हैं, है ना। इसको क्या बोलते हैं, शंक बोलते हैं। अब देखिए यहाँ पे देखिए डिफरेंट टाइप का हेड है जो अवेलेबल है मार्केट में। आप जब परचेज करने जाएंगे रिवेट तो आपका डिफरेंट टाइप के हेड का रिवेट है जो मार्केट में मिलेगा। जैसे सबसे पहले है फर्स्ट वन, देखिए इसको स्नैप बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, स्नैप रिवेट बोलते हैं। फिर पैन रिवेट बोलते हैं, फिर फ्लैट काउंटर संक बोलते हैं, क्या बोलते हैं, फ्लैट काउंटर संक। और लास्ट में क्या है, चौथा है जो है राउंड काउंटर संक। लास्ट वन क्या है, राउंड काउंटर संक रिवेट, है ना। मेनली जो आपका यूज होता है फील्ड में वो ये वाला होता है, फर्स्ट वाला। फर्स्ट वाला है जो सबसे ज़्यादा यूज में लाया जाता है, है ना। लेकिन आपको याद होना चाहिए कि ये है चार टाइप का टोटल होता है। स्नैप, स्नैप बोलते हैं फर्स्ट को, दूसरा को पैन बोलते हैं, है ना। एक ऐसा है, एक कड़ाही टाइप का इसका हेड है जो, है ना, इसको स्नैप बोलते हैं। ये हेड के बेसिस पे डिसाइड किया गया। थर्ड है जो फ्लैट काउंटर संक, यहाँ पे देखिए ये वाला पार्ट क्या है, ऑलमोस्ट फ्लैट है, है ना। उसके बाद राउंड काउंटर्स है, है ना। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या है, ये है जो राउंड है। तो इस तरह से चार पार्ट में इसको डिवाइड किया गया है। फर्दर देखिए आगे आप देखेंगे तो यहाँ पे क्या किया गया है, यहाँ पे एक्चुअली दो प्लेट को क्या किया गया है, दिखाया गया है ना। इस दो प्लेट को हमें क्या करना है, जोड़ना है। दो प्लेट को क्या करना है, जोड़ना है। तो आप क्या करेंगे, एक है जो रिवेट लेंगे और रिवेट को क्या करेंगे, इसको होल में क्या करेंगे, इंसर्ट करेंगे, है ना। रिवेट में होल को क्या करेंगे, इंसर्ट करेंगे। उसके बाद क्या करेंगे, इस साइड से क्या करेंगे, हैमरिंग करेंगे। इस साइड से क्या करेंगे, हैमरिंग करेंगे, ताकि यहाँ पर भी क्या हो जाए, कुछ इस तरह से इसका हेड है जो बनके तैयार हो जाए। इस तरह से हेड है जो बनकर तैयार हो जाए, है ना। अब यहाँ पे देखने वाली बात यह है इसके बारे में तो पहले ही बता चुका था, इसको क्या बोलते हैं, मैन्युफैक्चरिंग हेड बोलते हैं, मैन्युफैक्चरिंग हेड बोलते हैं, है ना। अब देखिए जो दो यहाँ पे क्या है, एक टर्म आया है ग्रिप, यहाँ पे क्या है, एक टर्म ग्रिप आया, इसको है जो नेक्स्ट स्लाइड में हम लोग अच्छे से समझ लेंगे ग्रिप होता क्या है, है ना। सो यहाँ पे देखिए होगा क्या, आपका जो रिवेट का डायमेंशन होगा, जो रिवेट का डायमीटर होगा उसको बोलते हैं नॉमिनल डायमीटर। क्या बोलते हैं उसको, नॉमिनल डायमीटर बोलते हैं, है ना। और जो होल का डायमीटर होगा उसको बोलते हैं ग्रॉस डायमीटर, उसको क्या बोलते हैं, ग्रॉस डायमीटर। बहुत सिंपल सी बात है, आपको समझने वाला चीज़ यहाँ पे ये है कि आपका जो होल का डायमीटर होना चाहिए वो रिवेट का डायमीटर से क्या होना चाहिए, ज़्यादा होना चाहिए, तभी तो इसमें इंसर्ट हो पाएगा, है ना। होल का डायमीटर, होल का डायमीटर रिवेट के डायमीटर से क्या होना चाहिए, ज़्यादा होना चाहिए, नहीं रिवेट के डायमीटर से क्या होना चाहिए, ज़्यादा होना चाहिए, तभी इसमें क्या हो पाएगा, ये इंसर्ट हो पाएगा, तभी इसमें क्या हो जा पाएगा, इंसर्ट हो पाएगा, अदरवाइज क्या होगा, इंसर्ट ही नहीं होगा, है ना। उसके बाद क्या करते हैं, इधर से क्या करते हैं, इंसर्ट करने के बाद इधर से हैमरिंग कर देते हैं, है ना। फिर क्या हो जाता है, इसी टाइप का एक हेड बन जाता है, लेकिन उस हेड का नाम अलग है, उस हेड का नाम है जो अलग है, है ना। उसको बोलते हैं, उसको बोलते हैं ड्रिवन हेड और फील्ड हेड। उसको क्या बोलते हैं, ड्रिवन हेड और फील्ड हेड, है ना। सो नेक्स्ट अभी कुछ देर में उसको देख लेते हैं, डिस्कस कर लेते हैं। सो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हो क्या रहा है, आपका होल ये, ये जो रिवेट डायमीटर है और जो होल डायमीटर है दोनों के बीच में क्या है, एक गैप बन जा रहा है। चलिए ए है जो आपका क्या है, ए है सपोज कीजिए होल डायमीटर, ए क्या है होल, ए होल डाया है, है ना, ठीक है, ए होल डाया है। उसके बाद ए क्या है, ये आपका रिवेट डाया है, ए क्या है आपका रिवेट डाया है, है ना। अब ये दोनों के बीच में क्या है, एक गैप है, दोनों के बीच में एक गैप है, है ना। ये गैप क्यों रखा गया मैं बता दिया, क्योंकि यदि गैप नहीं रहेगा तो रिवेट इसमें इंसर्ट नहीं हो पाएगा, है ना। इस गैप को बोलते हैं क्लियरेंस। क्या बोलते हैं, क्लियरेंस। इस गैप को क्या बोलते हैं, क्लियरेंस बोलते हैं, है ना। इस गैप को बोलते हैं क्लियरेंस, ठीक है। तो सब पार्ट को हम लोगों ने अच्छे से देख लिया है, अब आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यदि अभी भी आपको क्लियर नहीं हो रहा तो ये है जो साइड पे कुछ इस तरह से दिखेगा, साइड पे कुछ इस तरह से दिखेगा। जैसे यहाँ पे देखिए एक प्लेट ए है, इसको गसेट प्लेट बोलते हैं, जो बाद में देखेंगे टेंशन मेंबर में, है ना। दूसरा प्लेट ए है, ए दोनों को क्या किया गया है, जोड़ा गया है, किसके हेल्प से, रिवेट के हेल्प से। ये सब क्या है, रिवेट है, है ना। यहाँ पे देखिए ध्यान से, चलो मैं कलर चेंज कर देता हूँ ताकि थोड़ा सा क्लियर हो जाए, है ना। यहाँ पर देखिए एंगल सेक्शन को प्लेट से जोड़ा गया। ये क्या एंगल सेक्शन है, इक्वल एंगल सेक्शन है, इसको प्लेट से जोड़ा गया है, किसके हेल्प से, रिवेट के हेल्प से, है ना। तो ये जो हेड दिख रहा है आपको, ये क्या है, मैन्युफैक्चरिंग हेड है, है ना। ये क्या है, मैन्युफैक्चरिंग हेड है, ठीक है। ये क्या है, मैन्युफैक्चरिंग हेड है। अब देखिए यहाँ पर देखिए, यहाँ पे क्लियर दिखेगा, यहाँ पे क्या एक हेड यहाँ पे है, एक हेड यहाँ पे है, है ना, एक हेड यहाँ पे है, एक हेड यहाँ पे है। तो इधर वाला जो हेड है वो क्या हैमरिंग करके बनाया गया है, इधर वाला हेड क्या है, इसको हैमरिंग, हथौड़े से इसको पीट कर बनाया गया है, है ना। इसी को बोलते हैं फील्ड हेड भी बोलते हैं और इसको ड्रिवन हेड भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, इसको ड्रिवन हेड भी बोलते हैं और फील्ड हेड भी बोलते हैं, है ना। अभी इसको डिटेल में आगे हम देख लेंगे। तो अभी तक जो भी हमने बताया वो शायद क्लियर होगा। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए वन बाय वन करके हम टर्मिनोलॉजी को क्या करेंगे, एक्सप्लेन करेंगे। सबसे पहले मैं बताया था आपको क्लियरेंस के बारे में। किसके बारे में बताया, क्लियरेंस के बारे में, है ना। सो क्लियरेंस होता क्या है, it is the difference between the hole diameter, it is the difference between the hole diameter and rivet diameter, it is the difference between the hole diameter and rivet diameter is called clearance. इसी को क्या बोलते हैं, क्लियरेंस बोलते हैं, है ना। होल डायमीटर और रिवेट डायमीटर दोनों के बीच का जो गैप होगा उसी को क्या बोल देंगे हम, क्लियरेंस बोल देंगे, है ना। अब देखिए क्लियरेंस का, क्लियर, क्लियरेंस के कारण, इस क्लियरेंस के कारण मतलब क्लियरेंस है जो एक तरह से ड्रॉबैक है जो प्रोड्यूस करता है riveted connection में। कैसे ड्रॉबैक है जो प्रोड्यूस करता है उसको हम समझने जा रहे हैं, है ना। कहता है कि due to clearance joint is not form perfectly rigid, है ना। Due to this clearance joint is not form perfectly rigid, so it is not use, so it is not use for dynamic load. Dynamic load के लिए यूज नहीं करेंगे, है ना। इम्पैक्ट लोड, जहाँ पे इम्पैक्ट लोड आ रहा होगा वहाँ भी नहीं यूज करेंगे, जहाँ पे वाइब्रेशन आ रहा होगा वहाँ भी यूज नहीं करेंगे, और अंडर रिवर्सल स्ट्रेस का केस होगा वहाँ भी यूज नहीं करेंगे, है ना। तो इन केसों में रिवेट मतलब ये क्या हो गया, रिवेट का लिमिटेशन हो गया, रिवेट का क्या हो गया, डिसएडवांटेज हो गया, है ना। और यही कारण है कि आपको फर्दर बोल्ट का, बोल्ट है जो पिक्चर में आया, है ना। इसमें जरूर कुछ ना कुछ डिसएडवांटेज था, तभी है जो नेक्स्ट है जो डिस्कवरी हुआ किसका, बोल्ट का, है ना। सो एक्चुअली हो क्या रहा है, ये जो गैप है, है ना, ये गैप है आपको हैमरिंग करने के बाद, जिस, जब हम हैमरिंग करेंगे रिवेट में, सपोज कीजिए ये आपका रिवेट है, है ना, ये आपका हेड है, और यहाँ पे है जो प्लेट है, यहाँ पे है जो प्लेट है, दो प्लेट को आप सपोज कीजिए जोड़ रहे हैं, दो प्लेट को आप जोड़ रहे हैं, है ना। अब क्या करेंगे, इधर से हैमरिंग करेंगे इसको, इधर से क्या करेंगे, हैमरिंग करेंगे। हैमरिंग करने के बाद है, जैसे ही आप हैमरिंग करना स्टार्ट करेंगे तो ये क्या होगा, ये जो पार्ट है शंख है, ये धीरे धीरे इनलार्ज होना स्टार्ट हो जाएगा। नहीं, अरे देखो ऐसे समझो, इधर से आप हैमरिंग कर रहे हैं, हैमरिंग कर रहे हैं, इसका मतलब क्या हो रहा है, आप प्रेशर फोर्स लगा रहे हैं। इस पर क्या कर रहे हैं, प्रेशर फोर्स लगा रहे हैं। जब प्रेशर फोर्स लगाएंगे तो इसका डायमेंशन क्या होगा, मतलब लॉन्गिट्यूडनल डायमेंशन डिक्रीज करना चाहेगा और जो ट्रांसवर्स डायमेंशन है, जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है, वो इंक्रीज करना चाहेगा। नहीं तो इंक्रीज करने के कारण क्या होगा, ये जो गैप है वो क्लियरेंस है वो क्या होगा, फिल हो जाएगा, वो क्या हो जाएगा, फिल हो जाएगा। लेकिन हंड्रेड परसेंट ये फिल नहीं होता है, ये हंड्रेड परसेंट फिल नहीं होता है। यही कारण है कि यहाँ पे मैंने लिख-, मैंने लिखा है कि due to clearance joint is not form perfectly rigid, है ना, due to no form perfectly rigid, so it is not used for dynamic, dynamic load, impact load, vibration load and under reversal stresses, है ना। तो ये सब चीज़ों को आपको क्या करना है, एक एक करके क्लियर करते जाना है, है ना, ताकि आपका कंसेप्ट है जो पूरी तरह से क्लियर रहे। चलो मैं इसको अब इरेज कर देता हूँ, ये सिर्फ समझाने के लिए आपको बताया गया था, है ना। आगे फर्दर है जो देखेंगे इसको डिटेल में। चलिए आगे देखते हैं। कहता है but it can be use for static loading. जहाँ पे स्टैटिक लोडिंग आ रहा है वहाँ पे इसका यूज करते हैं, है ना। जैसे अब डायनेमिक लोडिंग करने का मतलब क्या है, जैसे रेलवे ओवरब्रिज है, रेलवे ओवर, ओवरब्रिज पे जब भी ट्रेन क्रॉस करती है तो क्या होता है, वहाँ पे डायनेमिक लोड है, एक तरह से, एक तरह से इम्पैक्ट लोड वहाँ पे आ रहा है ना, एक मतलब शॉर्ट टर्म, शॉर्ट टाइम के लिए क्या हो रहा है, इम्पैक्ट लोड आ रहा है। नहीं, इम्पैक्ट लोड का मतलब क्या होता है, मतलब huge load exerted within a short period of time, है ना, उसी को क्या बोलते हैं, इम्पैक्ट लोड बोलते हैं। सो उस केस में क्या है, हम इसको यूज नहीं करेंगे, है ना। आगे देखते हैं, लेकिन स्टैटिक लोड के लिए क्या करते हैं, इसको हम यूज करते हैं, जनरली स्टैटिक लोड के लिए यूज करते हैं। मतलब लोड है जो क्या होगा, स्टैटिक होगा, उसमें वेरिएशन नहीं आएगा। Now size of the rivet, size of the rivet का मतलब क्या हुआ, कहता है कि size of the rivet is defined by diameter of the shank. Size of the rivet is defined by the diameter of the shank, है ना। साइज ऑफ द रिवेट कौन डिफाइन करेगा, डायमीटर ऑफ शंक डिफाइन करेगा। डायमीटर ऑफ शंक है जो साइज ऑफ रिवेट को डिफाइन करेगा, है ना। अब एक टर्म आया था ग्रिप, है ना, एक टर्म क्या आया था, ग्रिप आया था। अभी ग्रिप क्या होता है देख लेते हैं। कहता है the grip, the grip of the rivet is the distance between the under side of the two heads, under side of the two heads, under side of the two heads. इसका मतलब क्या हुआ, under side of the two heads का मतलब क्या हुआ, है ना। भाई पिछला स्लाइड में हम लोगों ने देखा था, चलो मैं फिर से बनाने का कोशिश करता हूँ। यहाँ पे सपोज कीजिए एक प्लेट ए है, है ना, दूसरा प्लेट ए है, और इस प्लेट को आप क्या किए हो, रिवेट के हेल्प से, रिवेट के हेल्प से ऐड जोड़े हो, है ना। तो आप क्या करेंगे, एक रिवेट इसमें इंसर्ट करेंगे इसका होल में, यहाँ पे प्लेट में क्या होगा, होल होगा, है ना। यहाँ पे इसका मैन्युफैक्चरिंग हेड होगा, यहाँ पे क्या होगा, मैन्युफैक्चरिंग हेड होगा। एक कुछ ऐसा यहाँ पे क्या होगा, कुछ है जो इसका पार्ट है जो प्रोजेक्टेड होगा आगे। अब क्या करेंगे, यहाँ से आप हैमरिंग करना स्टार्ट करेंगे इस साइड से, है ना, ए साइड से हैमर करेंगे, है ना। अब फिर ए साइड भी क्या हो जाएगा, कुछ इस तरह से इसका हेड है जो बन के तैयार हो जाएगा। इस हेड को मैं बोल रहा हूँ ड्रिवन हेड, क्या बोल रहा हूँ इसको, ड्रिवन हेड बोल रहा हूँ, है ना, या फिर फील्ड हेड बोल रहा हूँ, है ना। अब जो ये जो डिस्टेंस है, ये जो डिस्टेंस है ए वाला, है ना, अंडर साइड क्या बोलता है, under side of the two head, under side of the two head, यही हुआ अंडर साइड, एक ए हुआ और दूसरा ए हुआ। तो इस डिस्टेंस को ही क्या बोलते हैं, ग्रिप बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं, ग्रिप बोलते हैं, है ना, ग्रिप बोलते हैं। मतलब क्या हो गया बताओ तो, सपोज कीजिए कि इसका टी वन थिकनेस है प्लेट का, इसका टी टू थिकनेस है, इसका टी टू थिकनेस है, तो ग्रिप क्या हो जाएगा, T one plus T two हो जाएगा। ग्रिप क्या हो जाएगा, T one plus T two हो जाएगा, नहीं ग्रिप क्या हो जाएगा, T one plus T two हो जाएगा, है ना। ऑलमोस्ट अप्रोक्सीमेटली है जो T one plus T two के बराबर होगा, ठीक है, ये इसका एग्जैक्ट मीनिंग है। आगे देखते हैं, कहता है the grip length should not be more than four times of the diameter. ये मैं नहीं बोलता, ये बोलता है आपका कोड, है ना। ये कौन बोलता है, ये बोलता है I S, अब आज के बाद डेली इसका नाम आएगा, I S eight hundred ninety eighty four बोलता है। कहता है कि the grip length should not be more than four times of the diameter, four times of the diameter, है ना। ये जो ग्रिप लेंथ है इसका वैल्यू नहीं होना चाहिए four times of the diameter, four times of the diameter, है ना। डायमीटर मतलब नॉमिनल डायमीटर, नॉमिनल डायमीटर को फाई से रिप्रेजेंट करते हैं। अभी इसको हम देखने जा रहे हैं, है ना। सो थोड़ा सा पेशेंस रखिए। The grip length should not be more than four times of the diameter. अब देखिए डायमीटर, जब हम डायमीटर की बात करते हैं तो डायमीटर को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। डायमीटर को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट को बोला गया है नॉमिनल डायमीटर, फर्स्ट को बोला गया नॉमिनल डायमीटर, है ना, पहले भी देख चुके हैं, पिछला अभी पिक्चर में मैं दिखाया था, है ना, nominal diameter. And nominal diameter is denoted by phi. किससे डिनोट करते हैं इसको, फाई से डिनोट करते हैं, ठीक है। अब क्या होता है नॉमिनल डायमीटर, कहता है the diameter of the shank is called nominal diameter, diameter of the shank is called nominal diameter. जो शंक का डायमीटर होगा उसको क्या बोल देंगे, नॉमिनल डायमीटर बोल देंगे, है ना, उसको क्या बोल देंगे, नॉमिनल डायमीटर बोल देंगे, नहीं उसको नॉमिनल डायमीटर बोल देंगे, यही शंख है, तो ये जो डायमीटर होगा इसी को क्या बोलेंगे, नॉमिनल डायमीटर बोलेंगे। इसको किससे रिप्रेजेंट करते हैं, फाई से रिप्रेजेंट करते हैं, है ना। अब देखिए क्वेश्चन में, क्वेश्चन में यदि नॉमिनल डायमीटर दे दिया तब तो सही है, क्वेश्चन में यदि नॉमिनल डायमीटर दे दिया तब तो सही है, लेकिन कभी-कभी क्या होगा कि क्वेश्चन में आपको नॉमिनल डायमीटर नहीं देगा, है ना, नॉमिनल डायमीटर नहीं देगा, तब क्या करेंगे, यदि नॉमिनल डायमीटर नहीं देता है तब अनविन्स एक साइंटिस्ट था, उन्होंने, उन्होंने एक इक्वेशन दिया, उन्होंने क्या दिया, इसको अनविन्स इक्वेशन बोलते हैं। और एक कंपटीशन में खास करके ऑब्जेक्टिव में बहुत बार पूछता है इसका फॉर्मूला, है ना, इसका फॉर्मूला। सो अनविन्स है जो इक्वेशन दिया, अनविन इक्वेशन दिया कि फाई जो होगा वो होगा six point zero one under root under root T, लेकिन टी किस यूनिट में होगा, एम एम होगा। टी किस यूनिट में होगा, एम एम होगा। तो सबसे पहली बात कि आपको ये फार्मूला है जो आपके बाद याद होना चाहिए, phi is equal to, phi is equal to six point zero one into under root T M M, है ना। अब टी क्या है लिख लेते हैं, टी क्या है जो लिख लेते हैं, टी है आपका, टी है आपका thickness of thinner main plate. अभी इसको समझा देता हूँ, Thickness of, thickness of thinner main plate, thinner main plate, thickness of thinner main plate, है ना। अब देखिए thickness of thinner main plate करने का मतलब क्या हुआ, आई किस यूनिट में होगा, एम एम होगा, किस यूनिट में होगा, एम एम होगा। सपोज कीजिए कि आपका एक प्लेट ए है, एक प्लेट ए है, है ना, दूसरा प्लेट आपका ए है, दूसरा प्लेट ए है, इसका थिकनेस मान लेते हैं, इसका थिकनेस मान लेते हैं फोर्टीन एम एम है, कितना है, चौदह एम एम, और इसका थिकनेस मान लेते हैं ट्वेल्व एम एम है। तो थिकनेस ऑफ थिनर प्लेट कौन हुआ, थिनर माने पतला, है ना। तो टी टू क्या हो गया, मतलब इस फॉर्मूला में यहाँ पे टी का वैल्यू क्या लेंगे, ट्वेल्व एम एम लेंगे, है ना, ठीक है, यहाँ क्या लेंगे, ट्वेल्व एम एम लेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, एक रिवेट है जो इंसर्ट किया गया, एक रिवेट है जो इंसर्ट किया गया, इस तरह से एक रिवेट है जो इंसर्ट किया गया, है ना। उसके बाद हैमरिंग करके इसको हेड है जो क्रिएट कर दिया गया है, ठीक है। अब देखिए सपोज कीजिए हम यहाँ निकालना चाहते हैं वैल्यू फाई का, तो फाई का वैल्यू क्या हो जाएगा बताओ? फाई का वैल्यू जो हो जाएगा, फाई का जो वैल्यू हो जाएगा नॉमिनल डायमीटर का, वो क्या होगा? Six point zero one under root कितना, ट्वेल्व, ट्वेल्व। जब इसको आप सोल्व करेंगे तो ये आएगा ट्वेंटी पॉइंट एट टू, ये आएगा twenty point eight two M M. लेकिन एग्जाम में आप अभी भी गलती करने वाले हैं। क्या गलती करने वाले हैं आप ध्यान से सुनिए, है ना। होगा क्या कि आप क्या लिख देंगे, है ना, आप दिमाग लगा देंगे और ले लेंगे ट्वेंटी वन एम एम। क्या लिख देंगे, आप सोचेंगे कि ट्वेंटी वन एम एम के निकट है तो चलो ट्वेंटी वन एम एम है जो ले लेते हैं, लेकिन ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ट्वेंटी वन एम एम का रिवेट है जो मार्केट में आता ही नहीं, है ना। ट्वेंटी वन एम एम का रिवेट है जो मार्केट में उपलब्ध ही नहीं है, तो फिर सर उपलब्ध कौन सा है, है ना। आपका उपलब्ध है मतलब available in market, available in market, available है जो मार्केट में आपका है five M M, six M M, इसके बाद eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, dot dot dot, ये कहाँ तक जाएगा, थर्टी टू तक जाएगा, ये थर्टी टू एम एम तक जाता है, है ना। अब बताइए आप कौन सा चूज करेंगे, है ना। तो कौन सा चूज करेंगे, या तो आप बीस एम एम का चूज करेंगे या तो बाईस एम एम का चूज करेंगे, है ना। आपके पास दो ही ऑप्शन है यहाँ पे, यहाँ पे आपका दो ऑप्शन है, ठीक है। या तो हम बीस एम एम का यूज कर लें या तो सो चूज लिख देता हूँ यहाँ पे, सो चूज कौन सा चूज करेंगे, so choose phi equal to कितना, आइदर ट्वेंटी और ट्वेंटी टू एम एम, है ना। या तो ट्वेंटी एम एम चूज कर लें या तो ट्वेंटी टू एम एम चूज कर लें, दोनों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, है ना, ठीक है। तो ये तो था अनविन्स फार्मूला के बारे में। ये फार्मूला है जो इटसेल्फ क्वेश्चन है, phi equal to six point zero one under root T M M, है ना। टी किस किस यूनिट में होना चाहिए, एम एम में होना चाहिए, है ना। और टी होता क्या है, thickness of the thinner main plate, thickness of the thinner main plate, है ना। इसको मैं एग्जाम्पल से भी समझ, समझा दिया। चलिए नेक्स्ट है होल डायमीटर और ग्रॉस डायमीटर। जो नंबर टू है आपका वो क्या है, होल डायमीटर है या ग्रॉस डायमीटर है। अब होल डायमीटर और ग्रॉस डायमीटर किसको बोलेंगे, कहता है it is the cross sectional area of the rivet hole. ये क्या होता है, it is the cross sectional area of the rivet hole. जो रिवेट होल होगा उसका क्या है, क्रॉस सेक्शनल मतलब क्रॉस सेक्शनल एरिया को रिप्रेजेंट करता है। क्या करता है उसका? क्रॉस सेक्शनल एरिया को रिप्रेजेंट करता है, है ना। इसको किससे रिप्रेजेंट करेंगे? इसको रिप्रेजेंट करेंगे डी से। इसको किससे रिप्रेजेंट करेंगे? डी से रिप्रेजेंट करेंगे। अब देखिए, अब यहाँ पे आपका जो फाई है, ये डी का जो वैल्यू क्या होगा, मतलब होल डायमीटर या ग्रॉस डायमीटर का वैल्यू क्या होगा, ये डायरेक्टली डिपेंड करता है आपको नॉमिनल डायमीटर पे। किस पे डिपेंड करता है? नॉर्म, नॉमिनल डायमीटर पे डिपेंड करता है, है ना। तो I S, I S फिर नाम आ गया, I S eight hundred ninety eighty four, ninety eighty four बोलता है, मैं नहीं बोलता, है ना। मैंने भी माना, आपको भी मानना पड़ेगा, आप यदि किसी और को पढ़ाएँगे उसको भी मानना पड़ेगा, ठीक है। सो I S eight hundred ninety eighty four बोलता है कि यदि नॉमिनल डायमीटर का वैल्यू, नॉमिनल डायमीटर यदि पच्चीस एम एम या पच्चीस एम एम से कम हो, ध्यान से सुनना है, ट्वेंटी फाइव एम एम या ट्वेंटी फाइव एम एम से कम हो, तब आपका जो ग्रॉस डायमीटर होगा उसमें one point five M M add करना है। ग्रॉस डायमीटर, ग्रॉस डायमीटर का वैल्यू प्राप्त करने के लिए क्या करेंगे, one point five M M add करेंगे। यदि नॉमिनल डायमीटर ट्वेंटी फाइव एम एम से बड़ा है उस केस में डी इजकल टू हो जाएगा five plus two M M, five plus two M M. अब देखो, आप ध्यान से यदि सोचें तो आपको आंसर इसका मिल जाएगा। एक्चुअली में यहाँ पे वन पॉइंट फाइव एम एम और टू एम एम क्या है, यहाँ पे जो आप वन पॉइंट फाइव एम एम और टू एम एम आप ऐड कर रहे हैं वो क्या है, ये है जो आपका क्लियरेंस है। ये क्या है आपका क्लियरेंस है। ये क्या है, क्लियरेंस है, नहीं ये क्या है, क्लियरेंस है, है ना। सो चीज़ों को रटना नहीं है, है ना, वन बाय वन करके समझते जाएँगे, फिर आपको जल्दी आप चीज़ को भूलेंगे नहीं, है ना। नेक्स्ट है जो cross sectional area of the rivet. Next क्या है, cross sectional area of the rivet, है ना। सपोज कीजिए कि क्रॉस सेक्शनल एरिया को मैं ए से डिनोट करता हूँ, तो क्या हो जाएगा, ए, ए हो जाएगा pi by four into D square. यहाँ पे मिस्टेक नहीं करना है ना, ऐसा नहीं कि फाइव का स्क्वायर कर देना, pi by four into D square, pi by four into D square, है ना, पाई बटा फोर इंटू डी स्क्वायर, ठीक है। So cross sectional area of rivet क्या हो जाएगा, पाई बटा फोर इंटू ग्रॉस डायमीटर का होल स्क्वायर या होल डायमीटर का होल स्क्वायर, है ना। तो यहाँ पे मिस्टेक नहीं करना है कि फाइव नहीं लेना है यहाँ पे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब है आपका types of rivet. Next point of discussion क्या है आपका, टाइप्स ऑफ रिवेट, है ना। तो टाइप ऑफ रिवेट को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, एक को बोलते हैं कोल्ड ड्रिवन रिवेट और दूसरे को बोलते हैं हॉट ड्रिवन रिवेट। दूसरे को क्या बोलते हैं, हॉट ड्रिवन रिवेट। फर्स्ट है जो आपका कोल्ड ड्रिवन रिवेट है, है ना। तो कोल्ड ड्रिवन रिवेट कब किसको बोलेंगे, कब बोलेंगे, कहता है if riveting is done, if riveting is done at the room temperature, at the room temperature और you can say atmospheric temperature, है ना। If the riveting is done at the room temperature then it is called cold driven rivet. उसको क्या बोल देंगे, कोल्ड ड्रिवन रिवेट बोल देंगे, है ना। ठीक है, रिवेटिंग क्या होता है, है ना, रिवेटिंग कुछ नहीं है। सपोज कीजिए आपको प्लेट लिए, दो प्लेट लिए, उसमें होल किए, उसके बाद क्या करेंगे, रिवेट को आप इंसर्ट करेंगे, उसके बाद फिर हैमरिंग करेंगे और उसका फिर क्या करेंगे, हेड का फॉर्मेशन करेंगे, हेड का फॉर्मेशन करेंगे। कौन सा हेड, ड्रिवन हेड का फॉर्मेशन करेंगे, है ना, ड्रिवन हेड का फॉर्मेशन करेंगे। तो ये टोटल जो प्रोसेस है उसी को क्या बोलते हैं, रिवेटिंग बोल दिए, उसी को क्या बोल दिए, रिवेटिंग बोल दिए। सो टाइप ऑफ रिवेट है जो फर्स्ट मैं डिस्कस कर रहा हूँ कोल्ड ड्रिवन रिवेट, है ना। ये क्या होगा, कहता है if riveting is done at the room temperature और you can say atmospheric temperature then it is called cold driven rivet. तब इसको क-, क्या बोल देंगे, कोल्ड ड्रिवन रिवेट बोल देंगे, है ना। इसको क्या बोल देंगे, कोल्ड ड्रिवन रिवेट बोल देंगे, है ना। अब देखिए यहाँ पे सपोज कीजिए, सपोज कीजिए कि एक प्लेट आपका ये है, एक प्लेट आपका ये है, दूसरा प्लेट आपका ये है, है ना। आप सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले आप सबसे पहले क्या करेंगे, इसमें आप रिवेट को इंसर्ट करेंगे, रिवेट को इंसर्ट करेंगे, है ना, रिवेट को आप इंसर्ट करेंगे, ठीक है। ये आपका क्या हो जाएगा, मैन्युफैक्चरिंग हेड है, सपोज कीजिए ये क्या है, मैन्युफैक्चरिंग, मैन्युफैक्चरिंग हेड है। उसके बाद यहाँ पे क्या किया आप, हैमरिंग किए, है ना, और हेड का क्रि-, क्रिएशन कर दिए। इसको क्या बोल रहे थे, ड्रिवन हेड बोल रहे थे, ड्रिवन हेड बोलते हैं, है ना। और इसको फील्ड हेड भी बोलते हैं, फील्ड हेड भी बोलते हैं, है ना। सो ये पूरा प्रोसेस आप किस टेम्परेचर पर कर रहे हैं, रूम टेम्परेचर पर कर रहे हैं, है ना। मतलब रिवेट है जो आप मार्केट से खरीद के लाए और प्लेट होल में इंसर्ट किए और उसके बाद क्या कर दिए, हैमरिंग कर दिए, उसके बाद क्या कर दिए, इसको हैमरिंग कर दिए, है ना। तो इसको क्या बोल दिए हम, कोल्ड ड्रिवन रिवेट, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं आपका हॉट ड्रिवन रिवेट, इसमें क्या होगा। कहता है कि when the rivet is heated before driving, है ना, बिफोर ड्रिविंग सबसे पहले आपको रिवेट को क्या करना है, रेड हॉट करना है ना, रेड हॉट करना है उसको पूरी तरह से, मतलब हीट करना है, रेड हीट करना है, ठीक है, driving, then it is called hot driven rivet. कहता है when the rivet is heated before driving then it is called hot driven rivet, है ना। रिवेट को क्या करेंगे, हीट करते हैं, थाउजेंड डिग्री से लेके टू थाउजेंड डिग्री टेम्परेचर तक क्या करते हैं, इसको हीट करते हैं। उसके बाद क्या करते हैं, इसको इंसर्ट करते हैं, है ना। अभी है जो पिक्चर से काफ़ी क्लियर हो जाएगा, तो थोड़ा सा पेशेंस रखिए। कहता है हॉट ड्रिवन रिवेट को फर्दर दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, hot driven field rivet and second is hot driven shop rivet. Shop मतलब वर्कशॉप, शॉप मीन्स वर्कशॉप, जैसे कॉलेज में क्या होता है, वर्कशॉप होता है, है ना। So hot driven field rivet और हॉट ड्रिवन शॉप रिवेट, है ना। अगर रिवेटिंग का काम आप फील्ड में कर रहे हैं तो उसको क्या बोल देंगे, field hot driven field rivet बोल देंगे। यदि आप वर्कशॉप में कर रहे हैं तो उसको क्या बोल देंगे, हॉट ड्रिवन शॉप रिवेट बोल देंगे। लेकिन दोनों केस में क्या होगा, रिवेट है जो क्या होगा, रिवेट का टेम्परेचर क्या होगा, काफ़ी हाई होगा, है ना। सपोज कीजिए कि ये दो प्लेट को आपको ऐड करना है, plate number one and plate number two, है ना, plate number one and plate number two. सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले क्या करेंगे, इसको इंसर्ट करेंगे, है ना। ये क्या है आपका, ये आपका मैन्युफैक्चरिंग हेड है, ये आपका मैन्युफैक्चरिंग हेड है, चूंकि ये पहले से बन के आया है, मैन्युफैक्चरिंग हेड है, है ना। अब क्या करेंगे, इंसर्ट करने के बाद कुछ ऐसा डिवाइस होता है, इस पर पुटअप करेंगे, उसके बाद यहाँ से हैमरिंग करना स्टार्ट करेंगे, उसके बाद यहाँ से क्या करेंगे, हैमरिंग करना स्टार्ट करेंगे। हैमरिंग करने के बाद क्या होगा, कुछ इसी टाइप का है जो शेप यहाँ पे ले लेगा, है ना। जैसा मैन्युफैक्चरिंग हेड है उसी टाइप का शेप है जो यहाँ पे ले लेगा। इसको बोल देते हैं ड्रिवन हेड। क्या बोलते हैं इसको, इसका नाम क्या दिए थे, ड्रिवन हेड। तो रिवेट का दो हेड होता है, दो सर होता है ना, एक को बोलते हैं ड्रिवन हेड, दूसरे को बोलते हैं मैन्युफैक्चरिंग हेड या फिर सोप हेड, और इसको क्या बोलते हैं, फील्ड हेड, है ना। अब देखिए ध्यान से चीज़ों को यहाँ पे थोड़ा सुनना है कि एक्चुअली में मैकेनिज्म हो क्या रहा है, यहाँ पे मैकेनिज्म हो क्या रहा है, है ना। आपको पहले से पता है, आपको पहले से पता है, जब इसको आप हिट करेंगे, जब इसको आप हिट करेंगे तो ये जो भी गैप है, दो भी, जो भी गैप है, ये क्या होगा, फिल होगा। ये गैप क्या हो जाएगा, फिल हो जाएगा, है ना। ये गैप क्या हो जाएगा, फिल हो जाएगा, ठीक है। लेकिन अब कुछ देर के बाद क्या होने वाला है, धीरे धीरे रिवेट क्या होगा, ठंडा होगा, धीरे धीरे रिवेट क्या होगा, कूल होगा, नहीं।
धीरे धीरे रिवेट क्या होगा, कूल होगा, है ना। अब यहाँ पर तो क्या हो गया, फिक्स हो गया, यहाँ पर तो क्या हो गया, ये हेड अलाउ नहीं करेगा, ये हेड अलाउ नहीं करेगा, लेकिन रिवेट का टेम्परेचर धीरे धीरे लो होगा, ये क्या चाहेगा, सिकुड़ना चाहेगा, ये अंदर की ओर क्या चाहेगा, सिकुड़ना चाहेगा, नहीं थोड़ा इमेजिन करके देखो, ये अंदर की ओर सिकुड़ना चाहेगा, लेकिन आप इसको क्या कर रखे हैं, दोनों तरफ होल्ड कर रखे हैं, है ना। और टेम्परेचर स्ट्रेस है, थर्मल स्ट्रेस मैकेनिक्स ऑफ मटेरियल में आप पहले ही पढ़ चुके हैं। इस अभी क्या करेगा, सिकुड़ना चाहेगा, सिकुड़ने के कारण क्या हो जाएगा, इसमें टेंसाइल स्ट्रेसेस डेवलप हो जाएगा, नहीं, चूंकि आप दोनों तरफ से इसको होल्ड कर रखे हैं, इसका दोनों जो हेड है, ये जो दोनों हेड है, ये क्या कर रखा है, दोनों होल्ड कर रखा है। तो अब क्या करेगा, ये सिकुड़ना चाहेगा, सिकुड़ना चाहेगा तो क्या हो जाएगा, सिकुड़ना चाहेगा मतलब क्या होगा, डायमेंशन अपना छोटा करना चाहेगा, और जब डायमेंशन छोटा करना चाहेगा तो क्या होगा, इसमें टेंसाइल स्ट्रेस डेवलप हो जाएगा। डायमेंशन छोटा करने के लिए क्या होगा बताओ, कुछ ऐसा इधर स्ट्रेस लगाएगा और इधर से कुछ ऊपर की ओर स्ट्रेस लगाएगा, इस तरह से, है ना, इस तरह से, मतलब यहाँ पे लगाएगा ऐसे, इधर देख लो, और नीचे लगाएगा कुछ ऐसे, है कि नहीं। तो दोनों तरफ से क्या कर रहा है, खींच रहा है अंदर की ओर, दोनों तरफ से खींच कर रहा, खींच रहा है। इसका मतलब रिवेट में जो टेंसाइल स्ट्रेस डेवलप हो जाएगा, रिवेट में टेंसाइल स्ट्रेस डेवलप हो जाएगा। अब देखो आगे क्या होने वाला है, आगे क्या होने वाला है, ये दोनों तरफ से क्या हो रहा है, इसको नीचे खींच रहा है, है ना, नीचे से ऊपर खींच रहा है। तो ये फाइनली प्लेट को है जो प्रेस कर रहा है, फाइनली दोनों जो प्लेट है, प्लेट वन और प्लेट टू, प्लेट वन और प्लेट टू, ये दोनों प्लेट को क्या कर रहा है, प्रेशराइज कर रहा है। दोनों प्लेट को क्या कर रहा है, प्रेशराइज कर रहा है, यहाँ पे, यहाँ पे प्रेशराइज कर रहा है, और इधर से जो यहाँ पे प्रेशराइज करेगा, मतलब देखा जाए, एक मिनट रुक जाओ, इसको मैं हटा देता हूँ, हम्म। सही से चीज़ को समझना है। यहाँ पे क्या होगा, प्रेशराइज करेगा, है ना, इधर की ओर करेगा, यहाँ पर ऊपर की ओर करेगा, यहाँ से भी नीचे की ओर करेगा ऐसे, और यहाँ भी इस तरह से करेगा, है ना। अब देखो ये दोनों प्लेट को क्या कर रहा है, इस तरह से प्रेशराइज कर रहा है। अभी प्रेशराइज, प्रेशराइज करने के कारण क्या हुआ, यहाँ पे क्या हो जाएगा, फ्रिक्शन स्ट्रेस डेवलप हो जाएगा। क्या हो जाएगा, फ्रिक्शन स्ट्रेस डेवलप हो जाएगा, है ना। बस आपको इतना समझना है कि ये जो प्रोसेस है जिसके कारण ये दोनों प्लेट, प्लेट है जो कंप्रेसिव स्ट्रेस में आ रहा है, इस प्रोसेस को बोलते हैं क्लैंपिंग एक्शन। क्या बोलते हैं, क्लैंपिंग एक्शन। थोड़ा सा इमेजिन करो, क्लियर हो जाएगा। Clamp, clamping action, A C T I O, है ना, इसको बोलते हैं क्लैंपिंग एक्शन। क्या बोलते हैं इसको, क्लैंपिंग एक्शन, है ना। अब देखिए क्लैंपिंग एक्शन के कारण हुआ क्या, यहाँ पे आप क्या लिख सकते हैं बताओ। सबसे पहली बात कि हमको पता है कि रिवेट है जो क्या हो गया, टेंशन में आ गया, है ना, टेंशन में आ गया। इसका मतलब ये हुआ कि इसमें एक टाइप का रेसिड्यूअल स्ट्रेस डेवलप हो गया। इसमें क्या हो गया, एक टाइप का रेसिड्यूअल स्ट्रेस है जो डेवलप हो गया, है ना। सो एक बात बताइए, एक बात बताइए, जहाँ पर भी टेंसाइल लोड यदि ट्रांसफ़र करना होगा वहाँ पे क्या इस कनेक्शन को यूज करेंगे, वहाँ पे यूज नहीं करेंगे, क्योंकि ऑलरेडी ये रिवेट है जो टेंशन में आ चुका है, है ना। तो एक लाइन है जो इंपॉर्टेंट लाइन लिख लेते हैं, so, so we can not use, we can not use, we can not use, can not use where, we cannot use where, we cannot use where, we cannot use where, where tensile load to be transferred, tensile load, tensile load to be transferred, है ना, ट्रांसफर, है ना। क्यों यूज नहीं करेंगे इसका रीजन मैं दे दिया, क्योंकि इसमें ऑलरेडी रेसिड्यूअल स्ट्रेस है जो, रेसिड्यूअल स्ट्रेस मतलब रेसिड्यूअल टेंसाइल स्ट्रेस है जो डेवलप हो रहा है, है ना। यही कारण है कि जहाँ पे टेंसाइल लोड को यदि ट्रांसफर करना होगा वहाँ पे हम हॉट ड्रिवन रिवेट को यूज नहीं करेंगे, है ना। चलिए अब देखिए दूसरा पॉइंट मैं लिखना चाहूँगा, ये सब नोट करके लिखना है, ये सब नोट करके आपको लिखना है, ठीक है। दूसरा पॉइंट, अब देखिए दूसरा पॉइंट मैं लिखूंगा कि cold driven rivet has more strength, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कोल्ड ड्रिवन, आपका भी दिमाग में आ रहा होगा कि सर स्ट्रेंथ किसका ज़्यादा होगा, cold driven rivet, cold driven rivet has, has more strength, has more strength, has more strength, has more strength than, than क्या, hot driven, hot driven, hot driven है ना, हॉट ड्रिवन रिवेट है कि नहीं, ठीक है। तो किसका स्ट्रेंथ ज़्यादा होगा, कोल्ड ड्रिवन का स्ट्रेंथ है जो ज़्यादा होगा, ठीक है। तो दो इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ से निकल के आया कंक्लूजन, उसको हम लिख लिए, ठीक है। क्योंकि रेसिड्यूअल स्ट्रेस के कारण मतलब ऑलरेडी है जो, मतलब इसमें एक ड्रॉबैक है जो इंट्रोड्यूस हो गया, ऐसे समझ सकते हो, है ना, इसीलिए कोल्ड ड्रिवन है जो स्ट्रेंथ ज़्यादा होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखो नेक्स्ट पढ़ना है आपका maximum permissible stresses in rivet as per I S eight hundred ninety eighty four, I S eight hundred ninety eighty four. Permissible stresses पढ़े थे किसके लिए? लोड के लिए पढ़े थे। वो किसके लिए पढ़े थे? लोड के लिए पढ़े थे, है ना, मतलब मेंबर के लिए पढ़े थे, है ना। मेंबर में कितना स्ट्रेस है जो जनरेट हो सकता है। यहाँ पे कनेक्शन के लिए पढ़ रहे हैं, किसके लिए पढ़ रहे हैं? कनेक्शन के लिए पढ़ रहे हैं, है ना। सो ये जो हम पढ़ने जा रहे हैं किसके लिए है? For mild steel shop rivet, for mild steel shop rivet, है ना, for mild steel shop rivet, है ना। एक चीज मैं यहीं पे डिस्कस कर देना चाहता हूँ कि कोल्ड ड्रिवन रिवेट को, कोल्ड ड्रिवन रिवेट को आप दो तरीके से फर्दर डिवाइड कर सकते हैं। पहला को बोलेंगे पावर ड्रिवन, पहला क्या बोलेंगे? Power driven. पावर ड्रिवन का मतलब क्या मैं समझा दूंगा। दूसरा को बोलेंगे हैंड ड्रिवन, दूसरा को क्या बोलेंगे? हैंड ड्रिवन, है ना। हैंड ड्रिवन समझ में आता है, मतलब हाथ से आप हैमरिंग करेंगे, है ना, इसका मतलब यही हुआ ना। लेकिन पावर ड्रिवन का मतलब क्या हुआ? पावर ड्रिवन का मतलब हुआ कि आप यहाँ पे आप पावर ऑपरेटेड इक्विपमेंट का यूज करेंगे, है ना, मतलब ऐसा इक्विपमेंट जो इलेक्ट्रिसिटी से चलता हो, है ना, उसका आप यूज करेंगे, है ना, इसको ड्रिवन करने के लिए, इंसर्ट करने के लिए, मतलब हेड बनाने के लिए, ठीक है। तो लिखेंगे power operated equipment is use, इसमें क्या लिख देंगे? Power operated, operated equipment is used, equipment is used to driven, है ना, यूज टू ड्रिवन, है ना। ड्रिवन करने के लिए किसका यूज करेंगे? पावर ऑपरेटेड इक्विपमेंट का यूज करें, तब उसको पावर ड्रिवन बोल देंगे, और जब हाथ का यूज करेंगे तो हैंड ड्रिवन बोल देंगे, है ना। उसी तरह से आपका हॉट ड्रिवन को भी हम डिवाइड कर सकते हैं दो में, है ना। हॉट तो रहेगा ही, लेकिन हॉट के बावजूद है यदि आप हाथ से उसको हैमरिंग करके मतलब हेड बना रहे हैं तो अब इसको बोल देंगे हैंड ड्रिवन, हैंड ड्रिवन, है ना। और यदि, और यदि पावर का यूज कर रहे हैं, इक्विपमेंट का यूज कर रहे हैं, तब क्या बोल देंगे? पावर ड्रिवन, पावर ड्रिवन, ठीक है। तो इसको काफ़ी डिटेल में हम लोग देख लिए हैं। अब नेक्स्ट बढ़ते हैं, maximum permissible stresses in rivet as per I S eight hundred ninety eighty four for mild steel shop rivet, for shop rivet, है ना। शॉप रिवेट माने, शॉप रिवेट का मतलब क्या हुआ, है ना, शॉप रिवेट का मतलब हुआ कि आपका वर्कशॉप में है जो बनाया गया है। कहाँ बनाया गया? वर्कशॉप में बनाया गया है ना। अब देखिए अभी टाइप ऑफ रिवेट हमने दो पढ़ा, एक पावर ड्रिवन रिवेट और दूसरा पढ़ा हैंड ड्रिवन रिवेट। फर्स्ट क्या पढ़ा, पावर ड्रिवन, और दूसरा पढ़ा हैंड ड्रिवन, ठीक है। पहला है जो डील किया गया है एक्सियल टेंशन के लिए, किसके लिए, एक्सियल टेंशन, जिसको डिनोट किया है सिग्मा टी एफ से, है ना। दूसरा शियर स्ट्रेस है, जिसको डिनोट किया है टाउ वी एफ से, और तीसरा है बेयरिंग स्ट्रेस, इसको डिनोट किया है सिग्मा पी एफ से, है ना। Sigma P F, tau V F, tau, uh, sigma tau F, है ना, टी, टी टाउ एफ, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मेगा पास्कल में वैल्यू दिया हुआ है, ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है आपका ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से, और जब हम डिजाइन पढ़ेंगे वहाँ पर भी इसका यूज करेंगे। यदि आपका रिवेट पावर ड्रिवन है तो वैल्यू कितना होगा एक्सियल टेंशन में 100 मेगा पास्कल, है ना। शियर में कितना होगा 100 मेगा पास्कल, लेकिन बेयरिंग में कितना होगा 300 मेगा पास्कल। यदि हैंड ड्रिवन है तो 80 मेगा पास्कल होगा, है ना। शियर में भी कितना होगा 80 मेगा पास्कल होगा, और बेयरिंग में कितना होगा 250 मेगा पास्कल होगा, है ना। मतलब पावर ड्रिवन है तो 100, 100, 300, और यदि हैंड ड्रिवन है तो 80, 80, 250, ठीक है। एक्सियल टेंशन का वैल्यू है, ये शियर का वैल्यू है, और एक क्या है बेयरिंग का वैल्यू है, है ना। बट अब इंपॉर्टेंट पॉइंट देखना है, है ना। इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ ये है, कहता है कि for field rivet the value of maximum permissible stresses are reduced by 10%, है ना। ये सब जो भी वैल्यू ऊपर दिया हुआ है ये किसके लिए दिया है, सोप रिवेट के लिए दिया हुआ है, सोप रिवेट के लिए दिया हुआ है। मतलब आप रिवेटिंग का काम कहाँ कर रहे हैं, सोप में कर रहे हैं, है ना। आप सोप में कर रहे हैं, है ना। प्लेट वगैरह को क्या किए, वर्कशॉप में लेके चले गए और वहाँ पर इक्विपमेंट के हेल्प से इसको क्या कर रहे हैं आप, है ना, वहाँ पे आप क्या कर रहे हैं उसको, मतलब हेड रिवेटिंग का काम कर रहे हैं, है ना। तो सोप रिवेट कुछ नहीं दिया हुआ रहेगा तो आपको क्या समझना है, पावर ड्रिवन समझना है। अगर एग्जाम में कुछ भी नहीं दिया हुआ है तो आपको क्या समझना है, पावर ड्रिवन है जो समझना है ना, मतलब ये सब वैल्यू लेंगे। सो नोट में पहला लिखा कि for the field rivet value of maximum permissible stresses are reduced by 90%, है ना। मतलब यदि फील्ड रिवेट के लिए बोलेगा तो कितना हो जाएगा, फील्ड रिवेट है और पावर ऑपरेटेड है तो कितना हो जाएगा, ये 90 हो जाएगा। फील्ड रिवेट है और पावर ऑपरेटेड है तो ये कितना हो जाएगा, 90 हो जाएगा। फील्ड रिवेट है और हैंड ड्रिवन है तो ये कितना हो जाएगा, 10% इसका रिड्यूस कर दीजिए, इसका 10% है जो रिड्यूस कर दिया मतलब ये कितना हो जाएगा, 72 हो जाएगा, है ना। ये क्या हो जाएगा, 72 हो जाएगा, नहीं इसका मतलब ये है एग्जैक्ट मीनिंग। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट कहता है कि when the wind और earthquake load is considered in the design, when the wind और earthquake load is considered in the design the permissible stresses in the rivet is increased by 25%, है ना। ये चीज़ हम ऑलरेडी पढ़ रखे, पढ़ रखे हैं पहले, है ना, ये चीज़ ऑलरेडी है जो हम लोग पढ़ रखे हैं, ठीक है। सो ये सब जो भी वैल्यू है ये क्या करेगा, कनेक्शन में 25% इंक्रीज कर जाएगा यदि हम विंड और अर्थक्वेक लोड को कंसीडर कर रहे हैं तब।
So when the wind or earthquake load is considered in the design, then the permissible stresses in the rivet is increased by 25%. Directly ये सब ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन आता है, है ना, सब है जो आपको ध्यान से देखते जाना वन बाय वन, ये भी बहुत पूछता है। नेक्स्ट, अब देखिए आप सोचते होंगे कि ठीक है इतना पढ़ लिए क्वेश्चन बन जाएगा, है ना, लेकिन देखिए क्वेश्चन कैसे एक बार पूछा इंजीनियरिंग सर्विसेज में। क्वेश्चन कुछ इस टाइप से पूछा कि द पावर ड्रिवन, ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ना है पहले, the power driven rivet, the power driven rivet have approximately X percent more strength than hand driven rivet, है ना। कहता है the power driven rivet have approximately X percent more strength than the hand driven rivet, the what then what is the value of X, what is the value of X, X का वैल्यू क्या होगा। आपके सामने ऑप्शन रखता हूँ, आपके सामने ऑप्शन रखता हूँ। पहला है 10%, दूसरा है 15%, तीसरा है 20%, चौथा है 25%, है ना। सो थोड़ा सा आप सोचिए और आंसर दीजिए, है ना। मैं थोड़ा देर होल्ड करता हूँ इसको, आप सोचिए और इसको आंसर दीजिए, है ना। कहता है कि the power driven rivet have, have approximately X percent more strength than the hand driven rivet, then the what is the value of X, what is the value of X, है ना। इसका जवाब आपका ये टेबल देगा, है ना, ये जवाब है जो इसका टेबल देगा। ध्यान से देखिए, इसको कंपेरिजन कीजिए। ये आपका पावर ड्रिवन है, ये आपका हैंड ड्रिवन है, कितना परसेंट ज़्यादा है, ऑलमोस्ट 20% ज़्यादा है। यहाँ पर भी देखिए ऑलमोस्ट कितना परसेंट ज़्यादा है, 20% ज़्यादा है। ये भी है जो ऑलमोस्ट है जो मतलब अप्रोक्सीमेटली पूछा है, अप्रोक्सीमेटली पूछा है, ये 20% से ज़्यादा आएगा, ये 20% से ज़्यादा आएगा, लेकिन अप्रोक्सीमेटली हम देखेंगे तो आंसर हमारा क्या होगा, 20%। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, है ना। कितना परसेंट होगा, 20% होगा, ठीक है। अब देखिए ये जो कोड है ये, ये कहाँ पे मेंशन है, ये आपका मेंशन है पेज नंबर, पेज नंबर 95। अगर जिनको देखने का मन है, है ना, वो जाकर देख सकते हैं, कोई मना नहीं है इसमें, है ना। पेज नंबर धीरे धीरे कोड आपको याद हो जाएगा, जैसे मुझे याद है उसी तरह से आपको भी धीरे धीरे याद हो जाएगा। पेज नंबर 95, है ना, पेज नंबर 95, है ना, और टेबल नंबर है आपका 8.1, पेज नंबर 95, टेबल नंबर 8.1, है ना, ये कोड में मेंशन है, ठीक है। अभी हम सिर्फ रिवेटिंग के लिए पढ़ रहे हैं तो हम रिवेटिंग वाला वैल्यू है जो देखेंगे, है ना। जिनको देखने का मन है आप देखेंगे, नहीं देखने का मन है कोई प्रॉब्लम नहीं है, है ना। जहाँ पर भी कोड की बात आएगी सारा है जो डिटेल में उसको मैं एक्सप्लेन करूँगा, है ना।
सो ये तो था आज के क्लास के बारे में, है ना। मैं आशा करता हूँ कि पूरी तरह से आपको अभी तक क्लियर होगा, है ना। नेक्स्ट क्लास में हम लोग पढ़ेंगे आपका types of riveted joint, type of riveted joints. इसी में आपका आएगा बट जॉइंट, है ना, कौन कौन आएगा, बट जॉइंट आएगा और लैप जॉइंट आएगा, है ना। यही दो जॉइंट पढ़ना है और इसी का आपका डिजाइन पढ़ना है। इसी को क्या करेंगे, डिजाइन पढ़ना है, ठीक है। सो अच्छे से चीज़ों को आप रिवाइज करके आइए नेक्स्ट क्लास के लिए, है ना। अब देखिए, अगर वीडियो आप वीसीएस पे देखते हैं तो वहाँ पे प्लीज़ है जो रेटिंग करना आप ना भूलें, है ना। रेटिंग करना वहाँ पे जाके ना भूलें, है ना। वीडियो को आप क्या करें, ठीक है आप यूट्यूब पे देख लीजिए, यूट्यूब से डाउनलोड कर लीजिए, लेकिन वीसीएस पे जाके आप क्या कीजिए, वीडियो को बढ़ा बढ़ा कर देखिए और रेटिंग वहाँ पे ज़रूर कीजिए, है ना। अदरवाइज मुझे, मैं मतलब कंपेल हो जाऊँगा, मजबूर हो जाऊँगा वीसीएस पे डालने के लिए, यूट्यूब पे नहीं डालने के लिए, ठीक है। तो आपके सुविधा के लिए जो यूट्यूब पे जो वीडियो मैं डाल रहा हूँ, लेक्चर है जो यहाँ पे पब्लिश कर रहा हूँ, तो आप वीसीएस पे जाकर ज़रूर रेटिंग करें मुझे, है ना। आपको कुछ नहीं करना है, आपको सर्च बॉक्स में वहाँ पे जाना है और उसमें पे टाइप करना है मेरा नाम, ठीक है। और उसके बाद आपको लेक्चर आ जाएगा, है ना, जी पी आर एस करे गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक राघोपुर सुपौल का नाम आ जाएगा। उसके बाद है जो आपको क्या करना है, लेक्चर ओपन करके इसको रेटिंग करना है, ठीक है। इसका जो नोट्स है वो भी मैं वीसीएस में जो अपलोड कर दूंगा जल्द ही, पीडीएफ फॉर्मेट, है ना। So this is all about today class. Thank you for watching, all the best, जय हिंद, है ना। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, थैंक यू।